एक काने के दुआ नालार मैं आपको बताना चाहती हूँ की बगत के बसमि ए है बगवान बगत व हो ही बी हो उसके काम कुछ भी हो वह कैशा भी काम करता हो लेकिन पर्मागतमा हमेश्या बाहना देखता है कि किसकी बाहनाकर पाजह त्याग म betो कुशी को परमात्मा आगे आगे बचाता है चाहिए वो कितने भी मुशीवत में हो अपने वगत को कभी नहीं मरने देता कभी नहीं दूमने देता हमेशे उसकी नईया पार लगाता है ऐसी ही एक आणी मैं आपके सामने प्रस्तुत कर रहे हूँ पहले क्या था कि जो काम परिवार के बड़े बुजर्द करते थे वही उसकी उलाद करती थी क्यों क्योंकि वो देखती वही थी जैसा देखते थे वैसा ही करने की चाह रखते थे इदी कोई खेती बाड़ी करता तो उसके उलाद यही सोचती थी कि मैं भी खेती बाड़ी करूँ और धन कमाँ लेकिन एक शिकारी था एक पार दी था उसके बुजर्गों का क्या काम था कि वो सुबह उठके खाना खाके एक टोकरा और जार लेके जंगल में जाते थे और महां से कित्रबटेर मार्केट लाते और वपिस घर आके बाजार में उन्हें बेच देते जो की पैसा उनसे मिलता उस से अपने बच्चों का बुजरा करते पर दिका यही काम था हर रोज उठता एक जान लिया और एक टोकरा लिया बास्केट के लो आप आज के टाइम में और उठा के उसको जंगल की तरफ चल पड़ा हर रोज की तरह कित्रबटेर लिये और वापिस शैर में आ गया और अपने बच्चों के लिए बोजन ले आया अगले दिन फिर गया क्योंकि ओ तो रूटिन का काम था उसका रोज का काम था ऐसे ही करता था जैसे के उसके बड़े बुजर्ग करते थे फिर क्या हुआ कि जहां भी ओ गया जिस पेड़ के नीचे जाए सभी के सभी पक्षी उड़ जें निरास होकर शिकारी पार दी वापिस लोटाया उसकी पत्नी कहने लगी आज बच्चों को गोजन कहां से खिलाएंगे गोजन की विवस्था तो भी नहीं, क्योंकि उसे तीतर बटेर मिले नहीं, बाजार में विके नहीं, तो गोजन कहां से आता है। अब पानी पी के बच्चों को फिला के दोनों मियावी भी शो जाते हैं। सुबह उचता है, फिर जंगल की तरफ अपना टोकरा और जाण लेके जाता है। काफी दूर उसको एक सादू दिखाई देता है, जो तप्रया होता है। उसको कुछ नहीं पता। जैसे कि हमारी माननेता बढ़ी हुई है, कि हम मंदीर, मस्जीद, गुर्दुवारा में मनोती मांगते हैं। वैसे ही विचारा अनपड गवार था। उसने दूर से का, ऐ मोडे। आज तू मुझे तीतर बटेर दिला दे और मैं तुझे आ दे दुआ। अब उसके जो दूरा थी वो कभूल होगी। जिस पेट पेदी उसने जाड फैक्या, काफी सारे तीतर बटेर उसकी जो हना जाड के अंदर फशगे, और तोक्रा बरके शैर में ले आया। और काफी सारे पैसे मिले बेचने से और काफी सारा थो खाद्य सामकरी थी, वो अपने घर ले आया। अब पार दीकिर मिशीर पूछने लगी के आज आपको इतने कहां से मिले। बर्यवस बुज्जा बनना नुएं पाएगे थे। कोई बात नहीं। लालचबुरी बला होती है। उसने पहले दिन भी सोचया कि मोडे को क्या देने हैं। साथ हूं तो इनको यह फैक देगा। और यह गल जाएंगे। मेरे तो काम में आँएंगे। बजार में से पैसा मिलेगा। अगले दिन फेर पहुंच गया। फिर ऐसा ही हुआ। जिस पेड के पास जाए तीतर बटेर उड़ जाएं। और उसके कोई हाथ नहीं लगा। फिर उसने सोची उस मोडे का फिर नाम ले लेता हूं। दूर से खड़ाओ के दंडवत परनाम करके बले आओ मोडे। आज आज यार और साथ दे। आज तना पक्क्या दे देगा जाएं। कल आड़ी बहिमानी नहीं करूंगा। के कल मैं सारी ले गया था। लेकिन आज पक्क्या दे दूँगा। अब उसकी दूआ कबूल हुई और उसने जो घाण झाल भैंक्या हुआ और सभी तीतर बटे रुष जाल के अंदर उसका टोक्रा फिर वर गया। टोक्रा लेके बजार में आया। उसने जो घाना बजार सायवा। पिर उसकी पतनी ने शवाल किया। कि आज फिर तू इतने लिए आया, कहीं से चोरी तो नहीं करके लाता है इतना, तो बोजन का सामान का भी नहीं लेके आया, बले बस छोड़ इन बाताना है, बोली नहीं सची बताए, बले चलो कल बताऊंगा, अगले दिन फिर टोक्रा उठाया, जार उठाया और पहुंच ग तू आज आज और साथ दे मेरी, मोडे तेरा क्या बिगड़ता है, मेरे बच्चों के अच्छा बोजन मिल जाता है, तू आज दे केक रहे हैं, आज गड़ा दे हैं, इसलिए बना निए, आज तो न पके दूगा, फिर अपने मन में ठान ली, और फिर टौकरा बर गया उसका, फिर आके सेर में ले आया, बेच के फिर बच्चों के लिए काफी सारा बोजन ले आया, फिर उसकी पतनी ने सवाल किया, के सची बता दे, आज घाना तब बढ़ेगा, जब तू सच्चा ही बताएगा, नहीं तो मैं बच्चों के लिए खाना नहीं बढ़ाँगी, पता नह तो क्या पाप करके लाता है, ऐसा भोजन में अपने बच्चों को नहीं खिलाओंगी, जो पाप करम का होगा, यदि सत करम का होगा, तेरी महनत का होगा, तो ही खिलाओंगी, नहीं तो मैं बच्चों को भोजन में खिलाओंगी, अब शिकारी तो मुशिवत में आ गया, कि बत एवान, बता देता हम, उड़ा एक मोटड़ा तपधा जंगल में है, मनना जो हना उसको दंडवत परनाम करया दूरते हैं, और उसको बोल दिया, कि यदि मेरे को जादा सारे तीतर बटेर मिल गए, तो मैं इतनाज दे दूगा, और तीन दिन होगे, मैं उसका नाम लेता हूं मेरे को काफी सारे तीतर बटेर मिलते हैं तोकरा बर जाता है, लेकिन मेरा मन पापी है, लालची है, और लालच मैं मैं उसको नीदे के आता हूं, और सारे के सारे लाभِ बजार में बेच देता पूंग और उनसे बोजन ले आता हूं। अब शिकारी की पतनी बोली, कि आप तो चाहे कुछ भी करें, अधायसा उसका था तुन्हे दे के आने चाहिए थे, बले मेरे को तो जो हना अब क्या हो, बले तेरे को तो पाप चड़ी गया, ओ कैसे उतरेगा, बले दंडवत परनाम करके सादू के पेर पकड़ ले और उससे पूछ, क्यों तुझे माफ कैसे करे मुझे नहीं पता, लेकिन घर में तब आना है जब सादू माफ कर दे और तू जो हना अपने समस्या का समाधान कर्ष रखे, अब अगले दिन फिर ठाया अपना टोकरा और जाड और शीदा शीदा सादू की खुटिया मैं, अब सादू को पता नहीं क्या हो रहा है, उसने जाके ठैके अपना टोकरा और जाड और सादू के पैर पकड़ लिए, अब सादू ने सोची है क्या बात है, कैसे बोल रहा है हो, लेकिन वोड़ा इंसान था, उसके मन में उसके परतियादर था, लेकिन उसकी बाशा ऐसी थी, कि वो उसे ऐसे बोलना आता था, अब सादू अब सादू ने सोचा है तो बोला, पागल इंसान, चलो इसका भी समादान करते हैं, सादू बाला, क्या तू वो काम करेगा जो मैं कहूंगा, बाला, क्या मैं बता दे, मैं तो आगया गरते हैं, तेरा काम पुका करके जाँगा, बाला तो इस जंगल में एक गूजरावा है, छोटाए बालक से, उने लिया और तेरे को माफ कर दिया है, यू मान ले, जिब तेरे को माफी मिल जाएगी, बला, के कहना है, बला, के मार लिये किर्शन गोपाला के, और उप पाज जागा, उने लिये, बला, या दिकमित बात को ने, पौरी ठाग लिया ना है, पौरी ने लिया कांद अधर के, लेकिन उस मोड़े इंसान को पता नही था, के सादू पाज लगाई कर्शन गोपाला, कर्शन गोपाला कहीं सा पाली दिखाई नहीं दिया, ना गईयां दिखाई दी, ना पाली दिखाई दिया, कुछ दिखाई नहीं दिया, अब भगवान ने सोची के चलो शिकारी है, बोड़ा इंसान है, इसे कुछ ज्ञान तो है नहीं, आ इतनी जोर की आंदी चली के रेत के नीचे दब गया अब आदा गंटे के बाद आंदी रुक गी रेत जाड़का फिर खड़या हो गया अब रहो बगवान तू कर ले कि मैं मैं नहीं जाया करता और पाड़ी पालेगा जब जांगा मैं के पाड़ी ना छोटू हूं अब यहाँ अपारि इस बीचा नहीं पूच नहीं आप रमातमा ने क्या किया के बर्शाथ कर दी बर्शाथ की इंस कि इतनी बर्शाथ की बर्शाथ की तो yellow in the chi happened कि मांय मैंजी जागता ऑपॉड़ी त्यहाँगा जैगा ऑपॉली मैं जब जाँगा जब पाड़ी मिल लेगा तो गोवर्ने सोची बड़ी मुशिवत यह बोड़ा इंसान नहीं मानने बोड़ा उसके बार फिर धूप पी हुई उपर से टांट जड़ाया निचे से पैर जड़ाया तन पर कपड़े थे ही नहीं फटे पुराने थे पशिन आय प्यास लगी खाया नहीं पिया नहीं भुखा प्यासा बल्या मैं नहीं जाया गरता मैं जब जाँगा जब पाड़ी मिल लेगा अब बगवान सोचने लगया कि यदि ये इंसान यहां मर गया इसकी में तू होगी तो तेरे पर कलंक लग जाएगा यू कहते हैं बगत के बस पी पानचार गईया बनाई और छोटा सदंडा लेके छोटा बच्चा बढ़के और शिकारी के सामने जाके गईया चराने लगया अब देखे शिकारी नहीं बला तन्ना यह ता दुखी कर रहा था तामा पाड़ी कह देन होगे आड़े उखेते साहिन है इव ले जागे उस अब उसने वगवान को उठाया कंदे पे बिठाया और कंदे बिठाकर सादू की पुटिया मैं गया बलाय मोडे आग खोल देख तरह पाली नठाले आया हूं मैं यो तरह पाली ले अर्मन ने श्राप मुक्त करके मेरा पेंड़ा छोड़ दूए अब देख्या सादू ने आप फो एक शिकारी के कंदे बे बगवान हाद जोड़ के सादू और शिकारी के पैरों में गिरिया है परमातमा मैंने तो पूरी जिंदगी आपकी वंदना की पूरी जिंदगी आपका बजन किया लेकिन आपने मुझे अधर सन्य दिया और ये शिकारी जो हर रोज तीतर प्राण नोचावर करने के लिए भी तैयार रहता है। वगवान रुप्त हो गए और सादू बला ये दो जोडे हाथ तुम मेरे सभी स्रापों से मुक्त है। उसके पीछे से क्या हुआ कि जो शिकारी की पतनी थी उसके पास जो पैसा था बचया खुचा उससे उसने छोटी शी दुकान कर ली और उस खुद सामान खादय सामगरी बेचने लगी और उससे उसका गुजारा चलने लगया। जोई शिकारी घर आया उसने देखका। पतनी ने था जोटी शी दुकान कर रखी हैं। चली कई गर दी किया तहर जोड़ ठोड़े थोड़े ठोड़े पैसे बचा लेती ंगारी पैसे बने डुकान कर ली। वही शिकारी एक दिन इतना बड़ा बिजनिसमेन और शेठ हुआ क्यों क्योंकि उसने त्याग किया था बगवान की बंदना इस त्रेशे की थी कि उसने अपने त्याग भीच ले जाते तो कोई परवा नहीं थी तो बगवान बगद के बस में इसलिए है क्योंकि जो बगवान के लिए राण जागने के लिए तयार रहता है उसके लिए बगवान भी रक्षा के लिए तत्पर रहते हैं यहीं तब ही तो कहते हैं कि बगवान बगद के बस में जहां बगद होता है वहां बगवान को आना ही पढ़ता है और